जोरों की भूख लगी हो तो कुछ हट के टेस्टी सा खाने का मन करता है, जिसे बनाने में भी ज्यादा वक्त ना लगे तो लोग दो मिनट में Maggi तैयार कर लेते हैं और अपनी इंस्टेंट भूख को शांत कर लेते हैं। उस इंस्टेंट भूख को मिटाने के लिए दो मिनट में बनकर तैयार होने वाली Maggi को factory में बनाने में कितना वक्त लगता है, क्या कभी आपने सोचा है? क्या आपने कभी सोचा कि कैसे बनाई जाती है फैक्ट्रियों में Maggi? क्या सच में Maggi को बनाने के लिए सुअर की चर्बी का इस्तेमाल होता है? साल 2015 में भारत सरकार ने Nestlé के सबसे ज्यादा पसंद किए जाने वाले प्रोडक्ट Maggi को पूरे भारत में बैन कर दिया था। इसी के साथ लोगों ने यह कहना शुरू कर दिया था कि Maggi को बनाने में सुअर की चर्बी का इस्तेमाल होता है और इसलिए भारत में Maggi को बैन कर दिया गया था। आज की इस वीडियो में इसी बात का खुलासा हम करने वाले हैं। Nestlé की धोखाधड़ी का पर्दाफाश करेंगे, बताएँगे कैसे लोगों की जान से खेला जाता है, कैसे बनती है आपकी पसंदीदा Maggi फैक्ट्रियों में। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। Maggi को सिर्फ भारत में नहीं बल्कि दुनिया के कई देशों के लोग सबसे ज्यादा खाना पसंद करते हैं, लेकिन सिर्फ भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ Maggi के पैकेट पर ग्रीन डॉट दिखाई देता है, यानी कि भारत के अलावा अन्य देशों में Maggi में नॉन वेज मिलाया जाता है। सिर्फ और सिर्फ भारत में ही वेज Maggi बनती है। लेकिन Maggi कहाँ से आई और कैसे ये दुनिया के ज्यादातर लोगों की पसंदीदा हो गई, चलिए इसके इतिहास पर एक नजर डालते हैं। Maggi को सबसे पहले Switzerland के फैक्ट्रियों में काम करने वाले कारीगरों के लिए मजबूरी में बनाया गया था। ये बात साल 1872 की है, जब Switzerland की फैक्ट्रियों में काम करने वाले कारीगरों के पास इतना वक्त भी नहीं था कि वह अपने लिए कुछ खाने के लिए बना सकें, क्योंकि उन्हें दिन रात मेहनत भरा काम करना पड़ता था। कई बार वर्कर्स को ब्रेड खाकर ही काम चलाना पड़ता था। ब्रेड खाने से उनकी सेहत खराब होने लगी थी। इस समस्या को दूर करने के लिए Switzerland के एक businessman Julius Michael Johansen Maggi ने इंस्टेंट noodles तैयार किए। अपने इस प्रोडक्ट का नाम उन्होंने अपने ही सरनेम पर रखा। factory के मजदूरों के लिए बनी Maggi धीरे-धीरे मार्केट में छा गई और लोगों की पहली पसंद बन गई। जैसे-जैसे समय बदलता चला गया, Maggi को बनाने में भी बहुत सारे बदलाव आए और अब हर देश में Maggi को बनाने के अलग-अलग तरीके और अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि कैसे बनाई जाती है Maggi फैक्ट्रियों में। दोस्तों, Maggi noodles को बनाने के लिए सुअर की चर्बी का इस्तेमाल किया जाता है, ये बातें सरासर फेक हैं और भारत में तो कम से कम ऐसा नहीं होता है। जैसा कि पहले ही आपको बताया गया था कि सिर्फ भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ Maggi के पैकेट पर ग्रीन डॉट होता है। इसका मतलब यह है कि भारत में Maggi को बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ वेजेस का इस्तेमाल किया जाता है। घरों पर तो हम दो मिनट में Maggi को बनाकर झटपट इसका स्वाद चख लेते हैं, लेकिन दोस्तों फैक्ट्रियों में Maggi banane ka tarika बहुत लंबा है और इसमें बहुत ज्यादा वक्त लगता है। सबसे पहले Maggi के आटे को तैयार किया जाता है। देश के अलग-अलग हिस्सों में खेती करने वाले किसान से Maggi बनाने के लिए उच्च गुणवत्ता वाले गेहूँ को खरीदा जाता है।
और उन्हें फैक्ट्रियों तक पहुँचाया जाता है। फैक्ट्रियों में लाने के बाद लेब में गेहूँ की क्वालिटी चेक की जाती है। अगर गेहूँ की क्वालिटी ठीक है तो फिर इसे आटे में बदलने के लिए बड़ी बड़ी मशीनों में डालकर इसे पीसा जाता है। वहीं अगर गेहूँ की गुणवत्ता ठीक नहीं है तो ये मापदंडों पर खरी भी नहीं है तो उस गेहूँ को पशुओं के चारे के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। एक बार आटा पिस जाने के बाद फिर से उसकी क्वालिटी चेक की जाती है। आटे की क्वालिटी चेक होने के बाद इसे बड़ी बड़ी मशीनों में डालकर गूंथा जाता है। साथ ही इसमें मैदा भी मिलाया जाता है। Maggi बनाने के लिए फुल्ली ऑटोमेटिक मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है, जिन्हें एक बार कारीगर ऑपरेट कर देते हैं तो ये मशीनें अपने काम को अपने आप करती हैं। आटा गूंथने के बाद Maggi की शेप देने के लिए इस आटे को एक मशीन में डालकर लंबी लंबी सपाट पट्टियों में काटा जाता है। एक मशीन से दूसरी मशीन में जाती हुई आटे के इन पट्टियों को noodles की शेप दी जाती है और फिर मशीन में ही इन्हें चौकोर आकार में अलग अलग काट कर बाहर निकाला जाता है। अब इन noodles को ड्राई करके पैकेजिंग के लिए भेज दिया जाता है, जहाँ Maggi के पैकेट्स तैयार किए जाते हैं। एक बार Maggi अच्छे से पैक हो जाए तो इसकी एक बार फिर से जाँच की जाती है। साल 2015 में Maggi की क्वालिटी पर कई सवाल उठाए गए थे। एफएसएसआई ने Maggi बनाने वाली फैक्ट्रियों पर छापा मारकर खुलासा किया था कि Maggi में सीसा को बहुत ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है। सीसा की मात्रा बढ़ने से लोगों में हार्ट अटैक, मेंटली स्ट्रेस और कई तरह की बीमारियों की भी संभावना ज़्यादा थी। Nestlé Maggi को और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए उसमें सीसा का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर रहा था। जब लोगों को इस बात का पता चला तो उन्होंने Maggi के पैकेट्स को सड़कों पर फेंकना शुरू कर दिया। जगह जगह Maggi के पैकेट्स को जलाया गया। भारत सरकार ने Nestlé के इस प्रोडक्ट को बैन भी कर दिया। लेकिन कुछ ही महीने बाद Nestlé ने अपने प्रोडक्ट यानी Maggi से सीसा की मात्रा कम करने वाली रिपोर्ट भी पेश कर दी और एक बार फिर से Maggi बिकनी शुरू हो गई। यही वजह है कि Maggi को बनाने के हर चरण की बारीकी से जाँच की जाती है। Maggi कैसे बनाई जाती है ये तो जान लिया। चलिए अब आपको बताते हैं Maggi मसाला कैसे बनाया जाता है। वैसे तो Maggi मसाला बनाने में Nestlé कुछ खास इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करता है जिन्हें अक्सर वह रिवील नहीं करता। लेकिन Maggi मसाला बनाने में तीन जरूरी इंग्रेडिएंट्स होते हैं, यानी हल्दी, धनिया पाउडर, लाल सुर्ख मिर्च। इन तीन इंग्रेडिएंट्स के अलावा Maggi बनाने में तेरह अलग अलग किस्म के मसाले भी इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन कंपनी कभी भी इन मसालों के बारे में खुलकर जानकारी नहीं देती। इसलिए आज हम आपको तीन मसालों के बारे में ही बताने वाले हैं। इन तीन मसालों की बात यहाँ हो रही है, उसमें सबसे पहले नंबर पर है लाल मिर्च, जो आंध्र प्रदेश से मंगाई जाती है Maggi को चटपटा सा स्वाद देने के लिए। इस लाल मिर्च को कूटकर और पीसकर Maggi मसाले में मिलाया जाता है। Maggi मसाले को सुगंधित बनाने के लिए उसकी महक को दूर दूर तक पहुंचाने के लिए खास किस्म का धनिया राजस्थान से मंगाया जाता है। सिर्फ धनिया ही नहीं बल्कि राजस्थान से जीरा भी मंगाया जाता है, जो Maggi बनाने में एक अहम रोल निभाता है और Maggi मसाला के स्वाद को और बढ़ा देता है। Maggi मसाला में चटक पीला रंग चढ़ाने के लिए महाराष्ट्र के नेपा नगर जिले के अम्बाड़ा सरोला गांव से हल्दी मंगाई जाती है। इस तरह से स्वाद भरी Maggi मसाला का स्वाद और बढ़ाने के लिए जिस मसाले को तैयार किया जाता है वह देश के अलग-अलग हिस्सों से लाया जाता है। लेकिन Maggi का मसाला तैयार करने से पहले इन इंग्रेडिएंट्स की टेस्टिंग के लिए लैब में इन्हें भेजा जाता है। एक बार ये इंग्रेडिएंट्स टेस्टिंग पास हो जाते हैं तो फिर इन्हें Maggi मसाला बनाने के लिए बड़े मिक्सर में डालकर मिलाया जाता है। इन सभी मसालों को मिक्स करने में लगभग दो घंटे का लंबा समय लगता है। जब ये सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो जाते हैं तो इन्हें हीट देकर रोस्ट किया जाता है। रोस्टिंग में मतलब दो घंटे का समय और अच्छे से रोस्ट करने के बाद एक बार फिर मसालों को लैब में टेस्टिंग के लिए भेजा जाता है और टेस्टिंग पास करने के बाद ही इन्हें पैकेजिंग के लिए भेज दिया जाता है। इस तरह से कई घंटों की मेहनत के बाद Maggi मसाला तैयार हो जाता है। Maggi बनाने में फैक्ट्रियों में कई कारीगरों को घंटों मेहनत करनी होती है। फैक्ट्रियां लगभग 80 प्रतिशत Maggi बनाकर तैयार करती हैं और 20 प्रतिशत Maggi को हम लोग अपने घरों में ही बनाते हैं। हालांकि भारतीय लोग अपने खानों को लेकर बहुत ही चूजी होते हैं, वह Maggi को अपने अपने स्टाइल में बनाना ही पसंद करते हैं। आप Maggi को किस तरह से बनाकर खाते हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। Bye bye.
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।